तो इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। सीनियर फेंग को जैसे आइडिया लगता है कि बाकी ज़ॉम्बी को मारना पड़ेगा, उनमें से कोई एक ज़ॉम्बी है, उसके मरते ही ये मेन ज़ॉम्बी मरेगा तो सारे ज़ॉम्बी में आग लगाने लग जाता है। लेकिन भाई ज़ॉम्बी बहुत सारे थे तो ये भी कहता है, यार इतने काम नहीं चलेगा, मुझे और भी ज़्यादा पावर यहाँ पे चाहिए। बच्चे, क्या तू मेरा टेम्परेचर और ज़्यादा बढ़ा सकता है क्या? हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है, यार आपका स्पेशल खासियत ही आगे तो आपका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, उतना मैं नहीं कर सकता, लेकिन मेरे पास एक तरीका है, मेरे पास ये क्रिस्टल है, अगर आपने ये क्रिस्टल यहाँ पे खा लिया तो शायद काम चलेगा। ये भी कहता है पहले बताना चाहिए था ना। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है आपने पहले पूछा ही नहीं, बाद में वो क्रिस्टल खा लेता है और जैसे क्रिस्टल खाता है कसम से बॉडी में गजब ही लेवल का रिएक्शन आता है, जो देखकर सारे के सारे बंदे रुक जाते हैं, ज़ॉम्बी यहाँ तक कि रुक जाते हैं। फेंग भी कहता चलो अब ये बैटल ख़त्म करने की बारी आ चुकी है। देख सकते हैं भाई कैसे फॉर्म में आ जाता है, सुपर बैडेस बुढ़ा बन जाता है। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है क्या पावर है भाई, इसको तो मेरा फायर डाइवोरिंग भी डाइवोर नहीं कर पाएगा। बाद में बुढ़ा भी कहता है चलो मुझे लड़ाई करनी है, लड़ाई करने के बाद चोट लगेगा तो हील यहाँ पे कर देना, और अभी के लिए जितने भी ज़ॉम्बीज़ है ना सारे ज़ॉम्बीज़ मरने के लिए तैयार हो जाओ, और मेरे सारे साथी हो भाई निकलो यहाँ से, वरना आग के बीच में तुम लोग भी आ जाओगे। सारे साथी निकल जाते हैं। जो मेन ज़ॉम्बी था ना वो भी कहता बाप रे बेटे भाई ये क्या हो गया, तेरे पे मेरे ज़ॉम्बी टॉक्सिन का कोई असर नहीं हुआ, डोंट वरी, मेरे सारे ज़ॉम्बी आक्रमण करो इस पर। तो जितने भी ज़ॉम्बी थे हज़ार से ज़्यादा वो एक बार में भाई फेंग की ओर बढ़ जाते हैं। फेंग भी कहता है किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको जला दूंगा। तो देख सकते हैं भाई एक एक करके सबको यहाँ पे जला देता है, और कुछ ही मिनट के अंदर जितने भी ज़ॉम्बीज़ थे, लिटरली जितने भी ज़ॉम्बीज़ थे सबको ख़त्म कर देता है। शीशी भी देखती कि बाप रे क्या है भाई ये बुड्ढे का पावर, हम कब से हरा नहीं पा रहे थे, इसने एक बार में सबको आगे यहाँ पे लगा दिया। तभी पीछे से खबर आती है गड़बड़ गड़बड़, ये सिटी का नॉर्थन एरिया है, लेकिन सिटी का जो बाकी दो कमाल कमाल के एरिया था वेस्टर्न और ईस्टर्न, भाई वहाँ से ज़ॉम्बीज़ और बीस्ट दोनों अंदर यहाँ पे घुस चुके हैं। वो दोनों सिटी पे भी दो अलग अलग अकेडमी के लोग यहाँ पे थे, लेकिन दोनों अकेडमी वालों ने धोखा दे दिया। जो सुनते ये भी कहता है क्या उन दोनों अकेडमी ने धोखा दे दिया, शिट यार गलत हो रहा है। जो मेन ज़ॉम्बी था वो भी कहता ले भाई तुझे क्या लगा तूने मेरी आर्मी को रोक लिया तो हम लोग फेल हो जाएंगे ना, भैया हमने बाकी लोगों से मिला, बाकी लोगों ने तुमको धोखा दे दिया, हमारे सारे ज़ॉम्बी सिटी में अब घुस चुके हैं। तो ये भी कहता साले लेकिन डोंट वरी मैं सबको यहाँ पे रोकूंगा। सुनो मेरी बात यार, तुम लोग है ना जाओ सिटी के अंदर, और सिटी के अंदर जाकर जो मामला है ना वो मामले को यहाँ पे क्लियर करो। जांग तुम मुझे अच्छे से हील यहाँ पे करो। अब आते भाई सिटी के अंदर जहाँ पे सच्ची में बीस लोग आ चुके थे, देख सकते हैं इंसानों को मारा जा रहा है। वॉइस मेरा सब कुछ यहाँ पे देखता हूँ, कहता है यस और मारो और मारो, सबको यहाँ पे मारो। इसे कहते हैं ना भाई असली नज़ारा बिना जू फैमिली का। तभी पीछे से दो बंदे आते हैं, तो ये भी कहता बोलो क्या हो रहा है। ये भी कहता भाई थाउजेंड से ज़्यादा बीस्टों ने हमला यहाँ पे कर दिया है और सिटी पूरा का पूरा हमारे कंट्रोल के अंडर में। वॉइस मेयर भी कहता है ये हुई ना बात, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी सिटी लौट के घर पे जाओ जहाँ पर वो बच्ची होगी, और बच्ची के साथ क्या करना है तुमको मालूम ही है। ये भी कहता है यार लेकिन अभी जो बच्ची है उनके अंदर जो ब्लड लाइन यहाँ पर है जिसके चक्कर में वो किसी भी बीस्ट को कंट्रोल कर सकती है, वैसे मैं अचानक से पास में जाना सारे फॉक्स के अंडर से उसको ले लेना काफ़ी मुश्किल यहाँ पर है। जो सुनते वॉइस मेयर भी कहता है गधे के बच्चों तुम लोग समझे नहीं हो, उसका जो पावर है ना अभी अच्छे से अवेकन हुआ ही नहीं है, वो अभी उसका नॉलेज उसका सब कुछ ना एक छोटे बच्चे के बराबर यहाँ पर है।
वो मतलब अनकॉन्शियसनली जितने भी है ना सारे के सारे फॉक्स, वो सारे फॉक्स को कंट्रोल यहाँ पे किए जा रही है, लेकिन उसको कोई आइडिया ही नहीं है। जैसे ढेर सारे बीस्ट एक बार में उसके पास आएंगे ना तो उसका दिमाग एकदम पगला जाएगा, वो होश में रहेगी नहीं, एकदम अजीब सा रिएक्शन देगी। उसी का फ़ायदा उठा के हम उसको किडनैप कर लेंगे। अब आते भाई वही अपनी उस लड़की की ओर, जहाँ पे लड़की का धीरे धीरे बॉडी में रिएक्शन होता है। उसको फॉक्स भले ही दिखाई नहीं देते, लेकिन फॉक्स के बदले उसको सब कुछ ना वाइट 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 दिखाई देता है। तो ये भी कहती क्या हो गया, ये सब कुछ वाइट यहाँ पे काय को लग रहा है दीदी, तुम्हारा चेहरा भी बड़ा अजीब है, लोमड़ी जैसा यहाँ पे लग रहा है, लेकिन तुम सब बड़े क्यूट यहाँ पे लग रहे हो। तो ये सब कुछ वाइस मेयर भी देखता है, वो भी देखता है कि देखा इतने सारे म्यूटेंट बीस्ट के आने के चक्कर में बच्ची का जो पावर है ना एकदम हावी पड़ चुका है, उसको अजीब अजीब सी चीज़ें दिखाई देने लगी है। वो खिड़की पे आ जाती है, खिड़की से नज़ारा देखती है, तो खिड़की से द्वारा फॉक्स और ढेर सारे भाई वही बीस्ट दिखाई देते हैं, सब वाइट वाइट। ये भी कहती बाप रे इतने सारे वाइट वाइट चीज़ें क्या है, दर्द कर रहा है, बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, जोर जोर से चिल्लाने लग जाती है। अब सिटी की ओर आते हैं जहाँ पे एक बच्ची डर के मारे भाग रही थी कि मम्मी मम्मी बचा लो मुझे, लेकिन एक बीस्ट डायरेक्ट उस पर हमला कर देता है। लेकिन क्या उसके बीच में हमारा मेन कटर आता है, बचा लेता है उसकी जान और बीस्ट को डायरेक्ट दो हिस्सों में काट के फाड़ के रख देता है। उतने में बच्ची की माँ आ जाती है, तो बच्ची भी कहती मम्मी तुम आ गई। सामने से शीशी कहती है भाई जितना जल्दी हो सके इतना जल्दी निकलो यहाँ से। माँ बेटी निकल जाते हैं। हमारा मेन कट्टा भी कहता बाप रे ये सिटी का डेंस पॉपुलेटेड एरिया है, तुम जाके लोगों को निकालो, मैं जब तक बीस्टों से फाइट यहाँ पे करता हूँ। तो सामने से हम क्या बोलते हैं खबर आती कि टेंशन यहाँ पे ना लो, या तुम लोग जाओ आराम से काम करो। ये भी कहती है या मैडम, उतने में देख सकते हैं एक बार में कितने सारे बीस्ट आ जाते हैं। तो हमारा मेन कट्टा भी कहता है फक यार एक बार में ढेर सारे बीस्ट आ गए, लगता नहीं इनको यहाँ से निकालने का मौका मिलेगा। तभी अचानक से सारे के सारे बीस्ट अजीब सा रिएक्शन देने लग जाते हैं, रुक जाते हैं। हमारा मेन कट्टा भी डाउट में आ जाता है क्या हो गया यार, इतना अजीब सा रिएक्शन काय को दे रहे हैं। तो शीशी कहती है एक सेकंड, अभी अभी कोई खबर आई है, तो खबर के अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे भी जितने बीस्ट हैं ना वो सारे के सारे बीस्ट यहाँ पे रुक चुके हैं। अब आते भाई इस बच्ची की ओर, उसी बच्ची के चक्कर में बच्ची ने भाई ये समझो अपना पावर ही एक्टिवेट कर लिया था। वॉइस मेरा भी देखता है कि नो वे यार, ये अपना पावर ऐसे कैसे एक्टिवेट कर सकती है। वो अपना पावर को ज़्यादा ही जोर से एक्टिवेट कर लेती है, जिसके चक्कर में सिटी के जितने भी बीस्ट यहाँ पे थे ना सब उसके कंट्रोल में यहाँ पे आ चुके थे। और जो थे ना भैया जू फैमिली के बंदे, वो सब लोग है ना ये चौंक जाते कि भाई सारे बीस्ट तो हमारे कंट्रोल के अंडर में थे, अचानक से भैया कंट्रोल हमारे हाथों से कैसे गया। वॉइस मेयर का दिमाग का दही होता है कि अरे यार एंड में इस बच्ची ने अपना मेन पावर अवेकन कर लिया और सारे बीस्टों को कंट्रोल कर लिया, जिसके चक्कर में बीस्ट हमारे कब्जे से जा चुके हैं। भाई सारा प्लान बढ़िया चल रहा था, एंड में इस बच्ची ने पावर अवेकन करके गड़बड़ कर दिया, बच्ची निकल जाती है। ये कहते हो कि वाह यार सिटी में बहुत सारे वाइट लोग हैं, चलो पीछे से मोटा भी कहता है चलो यार हमको रोकना पड़ेगा वरना न जाने क्या गड़बड़ हो जाएगा। शिट यार मेरे को एक हाई लेवल का प्रेशर महसूस हो रहा है, जो प्रेशर किंग लेवल का है, यानी इन फॉक्स लोगों में कोई किंग लेवल का भी बीस्ट यहाँ पर आ गया। अरे यार एक के बाद एक के बाद क्या मुसीबत आ रहा है? एक सेकंड, समझ यहाँ पे नहीं आ रहा। एक काम करता हूँ, मैं अभी दूर रहता हूँ इस मामले से। बंदे लोग भी कहते हैं, बॉस बोलो ना हम लोग क्या करें? तो ये भी कहता है काम करो, तुम लोग जाओ सिटी में, उस बच्ची को पकड़ो जब तक मेरे को दूसरा मैटर यहाँ पे क्लियर करना है। वो लोग कहते हो कि ठीक है। मोटा भी सोचता चलो इस मामले के बीच में आया, मेरा नाम आया तो मैं बर्बाद हो जाऊँगा, उससे अच्छा इस मामले से थोड़ा सा दूरी यहाँ पे रहो। तो वो दूर ही इस मामले से यहाँ पे रहता है, काफ़ी ज़्यादा दूर। अब आते भाई वही अपने सारे वॉरियर्स की ओर, बोला भी जाता है टेंशन न लो, जितने भी ज़ॉम्बीज़ है ना हम किसी को भी नहीं छोड़ेंगे, मार डालेंगे। सीनियर फेंग बताओ यार आपका जो चोट यहाँ पर है वो ठीक है ना? वो भी कहता है या या जांग ने मुझे हील कर दिया था तो मैं ठीक हूँ। तो लड़का भी कहता है लेकिन तो भी यार गलत हो रहा है हमारे साथ, उन दोनों बाकी अकेडमी वालों ने धोखा दे दिया है, वो हमारे साथ यहाँ पे रहते ना तो आज ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं होता। तो सीनियर भी कहता अब जो होना था वो हो चुका है, अब क्या ही कर सकते हैं, आगे लड़ाई करते हैं, सपोर्ट यहाँ पे करते हैं, वही ज़्यादा सही यहाँ पे रहेगा। अभी के लिए मासूम लोग को बस बचा सकते हैं। तभी एक बंदा भी कहता है एक सेकंड, आगे से ढेर सारे अवेकर आ रहे हैं कि हमारे सपोर्टर आ रहे हैं क्या? तो सपोर्टर नहीं बल्कि धोखेबाज, यानी दोनों अलग अलग अकेडमी के लोग आ रहे थे। तो ये लोग कहते हैं एक सेकंड, अब तुम लोग यहाँ पे क्यों आ रहे हो? वो लोग कहते हैं केवल हम लोग क्यों आ रहे हैं, हम लोग बस ऐसे ही आ रहे हैं। ये लोग कहते हैं एक सेकंड, वो वो तेरा नाम है ना भाई, तेरी इतनी हिम्मत कैसे हुई हमको धोखा देके हमारे पास आने के? साथियों रेडी हो जाओ यार, ये लोग भी हमारे दुश्मन यहाँ पर है। वो लोग भी कहते हैं यस हम लोग रेडी हो, बताओ यार तुमने धोखा यहाँ पे क्यों दिया, बताओ बताओ बताओ। तो सामने वाला मेंबर भी कहता है कि हमने धोखा यहाँ पे क्यों दिया, क्योंकि तुम मुझे बताओ जो ज़िंदगी हम जी रहे थे वो जीना सही है या फिर एक नई ज़िंदगी जीना ज़्यादा सही है। तो वो फेंग भी कहता भाई कौन सी नई ज़िंदगी है, ये भी कहता अपने सिटी के आसपास यहाँ पे देख रोज़ कोई ना कोई मर्डर होता है, बीस्ट आते हैं, बीस्ट के साथ यहाँ पे लड़ो, लड़ते रहते तुम्हारी जान चल जाएगी, बचे तो भी हालत ख़राब यहाँ पे रहेगी। भाई क्या बेकार सी ज़िंदगी है भाई, नहीं चाहिए ऐसी बेकार सी ज़िंदगी। इसलिए तो हम जू फैमिली को हेल्प कर रहे हैं ताकि उनके फैमिली में एक नया एक नया कोई स्ट्रॉन्ग बंदा है जो सबको ना एक बार में यहाँ से ख़त्म कर दे और हमको यहाँ पे बचा ले, समझे कि ना समझे। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।